हेलो, नमस्कार, सलाम, good morning, good afternoon, good evening. इस मुल्क में इतनी सारी ज़बानें हैं तो किसी ना किसी लैंग्वेज में किसी ना किसी को मैं अपील कर जाऊं शायद। इसी कोशिश में सबको सलाम बोल रहा हूँ, सबको नमस्ते बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर सलाम पहले बोल दो तो डांट पड़ती है, नमस्ते पहले बोल दो तो डांट पड़ती है, गुड मॉर्निंग पहले बोल दो तो डांट पड़ती है। तो आजकल सब झगड़े में लगे हुए हैं, लेकिन हम वापस आ गए हैं इस शो के साथ जिसका नाम है Bharat Ek Mauj. और आपको तो पता ही है हमारे देश में मौजों की कोई कमी नहीं है। मौजों के मतलब सॉक्स नहीं, मौज मतलब जिसको मौज बोलते हैं, जो उर्दू का लफ्ज़ मौज है। ओहो, उर्दू क्यों बोल दी मैंने, फिर मेरे को डांट पड़ेगी कि उर्दू बोल रहे हो। हमारे देश में मौजों की कमी नहीं है और जब से हमने लास्ट एपिसोड किया था तब से लेके आज तक बड़ी सारी मौजें हो गई हैं जिनके बारे में हम थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे। बॉम्बे में Farmers पहुंच गए, पचास हज़ार के करीब Farmers जो मीलों चल चल के फाइनली दे रीच्ड बॉम्बे, ताकि शहर को ये सुनाई पड़े कि उनकी तकलीफ़ें क्या क्या हैं। लेकिन मज़ेदार बात ये नहीं है कि वो वहाँ पहुँच गए, मज़ेदार बात ये है कि how did the city dwellers in Delhi और other places in this country reacted to farmers march. कोई बोल रहा है कि ये तो पॉलिटिक्स बना रहे हैं, कोई बोल रहा है कि यार ये कम्युनिस्ट हैं, कोई बोल रहा है कि यार Farmers को चुपचाप अपना काम करना चाहिए।
ऐसे मोर्चे में जंतर मंतर पर रोज देखता हूँ देश का किसान इस तरह की स्थिति में ऐसा आकलन करना अपने आप में उचित नहीं।
जब कम्युनिस्ट पार्टी का झंडा इसके साथ आता है तो उस पर थोड़ा चर्चा और विचार करने की ज़रूरत है।
मैं ऐसा नहीं मानता कि किसान सड़क पर है, उसे ऐसा कहना चाहिए कि कुछ लोग अपने का इसके अतिरिक्त और कुछ भी नहीं।
केवल राजनीति इसमें है,
इंडियन Middle Class जो है ना, ये बड़ी बड़ी अजीब सी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। ठीक है, कुछ साल पहले नोएडा एक्सप्रेसवे पे जो अपार्टमेंट्स बने हुए हैं बड़े बड़े, वहाँ पे आते हैं एड्स। एक तो वहाँ पे सिंगापुर अपार्टमेंट्स हैं, सीरियसली सिंगापुर अपार्टमेंट्स, और एक गुड़गांव में एक है बेवर्ली हिल, इतने वानाबी। तो वहाँ पे एक्सप्रेसवे के बगल बगल में अपार्टमेंट्स बने हुए हैं और कोर्ट ने कुछ टाइम पहले एक ऑर्डर निकाल दिया, कुछ साल पहले की बात कर रहा हूँ, कि ये जो बिल्डर्स ने ये ज़मीनें पकड़ी हैं ये गड़बड़ है, यहाँ पे कुछ, कुछ तो मामला ख़राब है। एंड कोर्ट ने स्टे लगा दिया अपार्टमेंट्स के अलॉटमेंट पे और उनके कंस्ट्रक्शन पे। आप यकीन करें कि Middle Class Indians, corporate India took out a march in Noida. Noida में लोगों ने रैली निकाली और जिसमें बैनर लगा लगा के कॉरपोरेट्स घूम रहे थे, कॉरपोरेट में काम करने वाले लोग, M B A, M C A, engineers, कि Kisan भाइयों हमारा हक ना मारो। मैंने माथा पकड़ लिया अपना, यार कौन किसका हक मारा है, थोड़ी सी तो, थोड़ी सी तो अंडरस्टैंडिंग इंटेलिजेंस इस्तेमाल कर लो। मतलब किसान बेवकूफ़ है क्या? 1965 वॉर के टाइम पे लाल बहादुर शास्त्री ने नारा दिया था जय जवान जय किसान। आजकल सिर्फ जय जवान ही हो रहा है और किसान गया भाड़ में। वो चाहे भूख हड़ताल करे, चाहे वो सुसाइड करे, उसकी प्रॉब्लम अपनी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। हमारे यहाँ क्या होता है, अपार्टमेंट्स के लोग जब बाहर निकल के आके बोलते हैं, उनको अपने अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स में पावर बैकअप भी चाहिए, उनको पानी का कनेक्शन भी चाहिए, उनको अपने अंदर घर अपार्टमेंट के अंदर ही रिपब्लिक डे भी मना लेना है, किसी बुड्ढे को बुला के झंडा फहरवा लेते हैं, हैं। उसके बाद उनकी खुद की पर्सनल सिक्योरिटी भी होती है वहाँ पे, उनके बच्चों के खेलने के लिए स्केटिंग रिंग भी होते हैं, उनके तैरने के लिए स्विमिंग पूल भी होते हैं, और उनके लिए एक जिम्नेशियम भी बना होता है जहाँ पे वो जाके कोशिश करते हैं किसी तरीके से कि जो हमारा मोटा दिमाग है इसको थोड़ा सा हल्का कर लें, हैं। और उनके बार भी बने होते हैं वहाँ पे। उनका रिपब्लिक उस सोसाइटी के अंदर ही होता है और उनको बाकी रिपब्लिक से कोई लेना देना ही नहीं है। और फिर वो बाहर जाके मोर्चा निकाल रहे हैं, Kisan Bhai Humara Haq Na Maaro. और ज़्यादातर ये जो Middle Class India है जो अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्सेस में रहती है, जिनको ये सिंगापुर अपार्टमेंट्स या बेवर्ली हिल अपार्टमेंट्स बोलते हैं, या आ, कुछ भी एक फैंसी सा नाम निकाल के लेके आ जाते हैं, इनको सारा खाना ऑर्गेनिक खाना होता है, ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं और घर पे डिलीवर हो जाता है। आजकल तो पता नहीं क्या क्या ऐप्स आ गए हैं जिसकी वजह से खाना इनके घर पे ही पहुंच जाता है। थोड़ी सी भी मशक्क़त इनको नहीं करनी है, लेकिन जिम में जाके अपनी हेल्थ बनानी है। इन्होंने कभी देखा है कि वो जो एक किसान का पैर, वो फटा हुआ पैर दिख रहा था जो चल चल के, कोई रहम नहीं है इनके अंदर, हैं। और यही Middle Class है जो सबसे ज़्यादा एग्जिट मार चुकी है रिपब्लिक से, लेकिन सबसे ज़्यादा ओपिनियन इसके पास है रिपब्लिक को लेके। अब पता नहीं इनका क्या, इनको इनको कब ये समझ में आएगा कि कोई तो ये खाना प्रोड्यूस कर रहा है जो तुम खा रहे हो, और वो किसान रो रहा है। हर बत्तीसवें सेकंड में इंडिया में एक फार्मर सुसाइड करता है। इतनी तो पाकिस्तान में सुसाइड बॉम्बिंग नहीं होती। मेरे को लगता है कि Indians, Indian middle class is more passionate about IPL than the farmers. और लोग मेरे को बोलते हैं मैं कॉमेडी करता हूँ, ये तो पूरा इंडिया कॉमेडी करे जा रहा है। जो दूसरी ज़बरदस्त मौज हुई हमारे देश में, वो एक्चुअली उसमें हमारा कोई किरदार था नहीं। हुआ ये कि स्टीफन हॉकिंग मर गए। वो शायद उनसे बड़ा कॉस्मोलॉजिस्ट कोई हुआ ही नहीं है दुनिया में, लेकिन इंडिया मौज लेने लग गया। हमारे एक मिनिस्टर साहब हैं हर्षवर्धन जी, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया, Hawking said Vedas superior to E equals M C square. अब मैं हर्षवर्धन साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि आपको क्या E is equal to M C square का मतलब पता है? आपको नहीं मालूम तो फिर आप क्यों बोल रहे हो? मेरे ख्याल से स्टीफन हॉकिंग ने तो ये बात कभी कही नहीं है, ये किसी फेक पेज से उठा के ये बोल रहे हैं कि Vedas are superior to E equal to M C square. How do you, how do you compare? आपने नापा कैसे है? आपके क्या क्या पैरामीटर्स थे जिसमें आपने एक तरफ को वेदास को रख दिया, एक तरफ आइंस्टीन की equation E equal to M C square को रख दिया, फिर आपने कंपेयर किया, फिर आपने निकाला कि ओ हो ये तो वेदास तो सुपीरियर है। सीरियसली आजकल के टाइम में कौन इस तरह की बातें करता है? आप क्या खाते हो हर्षवर्धन जी, हमें भी बता दो, हम भी थोड़ा खा के झूम लेंगे। कुछ भी E equal to M C square, it's like एक तो इंडिया में साइंटिफिक टेम्परामेंट तो है नहीं जी, ठीक है। बहुत सारे लोग आपको मिलते हैं, ओ I don't believe in God but I believe in some energy.
अरे वो कूल बनने के चक्कर में क्यों बोल रहे हो एनर्जी? एनर्जी मुझे बता, E equal to M C square में ई एनर्जी है, एम मास है, सी वेलोसिटी ऑफ लाइट है एंड it's squared. तुम कौन सी एनर्जी में बिलीव करते हो? इधर ये मिनिस्टर साहब बोल रहे हैं, आजकल हमारे यहाँ ना जमात इकट्ठी हो गई है, कुछ भी बोलते रहते हैं। कोई कह रहा है कि गाय जो है ऑक्सीजन इनहेल करती है, ऑक्सीजन एक्सहेल करती है, कोई कह रहा है कि मोर जब रोता है मोरनी के बच्चे पैदा हो जाते हैं, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, कोई बोल रहा है, एक तो हमारे प्रधान सेवक ने ही कहा था कि पहली प्लास्टिक सर्जरी इंडिया में हुई थी, गणेशा।
अब हम प्लास्टिक सर्जरी को देखें। मुझे लगता है कि दुनिया में सबसे पहली प्लास्टिक सर्जरी शरीर मनुष्य का और माथा हाथी का, गणेश जी का निर्माण।
सीरियसली यार हम किस तरफ जा रहे हैं? स्टीफन हॉकिंग अपनी कब्र में करवटे ले रहा होगा हमारी बातें सुन सुन के। स्टीफन हॉकिंग जब इंडिया आया था बहुत साल पहले, श्री फोर्ट में उसका प्रोग्राम था, वहां पे इंडियंस उससे एस्ट्रोलॉजी के सवाल पूछ रहे थे कि सन साइन क्या होते हैं, आपने कौन सा स्टोन पहन रखा है, हम कौन सा स्टोन पहने। जो दुनिया का सबसे बड़ा सेलिब्रेटेड फिजिसिस्ट है उसको नेबरहुड एस्ट्रोलॉजर बना दिया, उसको इतनी खुंदक है, लेकिन बेचारा बोल कुछ सकता नहीं है। मैं तो ये सोचता हूँ अगर स्टीफन हॉकिंग अपनी जो जितनी भी डिसेबिलिटीज़ हैं उसके साथ इतना ब्रिलियंट माइंड लेके हिंदुस्तान में होता तो उसका क्या हशर होता। ये मेरे से ज़्यादा आप सोचें। आपको शायद पता है कि वो आज इस हालत में इतना बड़ा सेलिब्रेटेड कॉस्मोलॉजिस्ट नहीं होता, हम हमारी जन्मपत्रियां मनवा रहे होते हैं मुझसे। एक और मज़ेदार चीज़ हुई पीछे, मुझे तो बड़ा मज़ा आया, आपको भी आया होगा शायद, कि गोरखपुर और फूलपुर में जो इलेक्शंस हुए थे उसमें योगी आदित्यनाथ और जो यूपी के chief minister, deputy chief minister हैं केशव प्रसाद मौर्य, उनकी जो ट्रेडिशनल सीट्स थी वो वो हार गए। लेकिन ये इलेक्शन के पूरे चक्कर में पार्लियामेंट में BJP ने धड़ाधड़ बिल पास करा दिए कि इलेक्शन तो हम चलो ठीक है उसको बाद में देखते रहेंगे, लेकिन ये फटाफट निकाल दो इन बिल्स को। 30 मिनट के अंदर फाइनेंशियल बिल्स पार्लियामेंट में पास हो गए।
And let's turn to our top story tonight, which we are calling the shame of our democracy. Yesterday, the Lok Sabha passed the union budget without even discussing it.
The finance bill, viewers, citizens of India, which basically decides how all of our money that has come in will be used by the government, the actual union budget and all of the changes, everything was passed through Lok Sabha today without a single discussion.
प्रजातंत्र को पूरी तरह से गला घोटकर एक ही शोर शराबे में जिस तरीके से आज पारित हुआ, ये हमारे प्रजातंत्र पर आज कलंक लग, लग चुका है।
मैं और आप अपने घर में अगर ग्रोसरी लेने भी जा रहे होते हैं तो कम से कम 45 मिनट मशक्क़त करते हैं कि क्या चीज़ कितने की हो गई है, कितने पैसे लेके मैं घर से निकलूं और कौन से ग्रोसरी स्टोर पे जाऊं ताकि मेरे को सामान सस्ता मिल जाए। लेकिन 30 मिनट में, 30 मिनट में मेरी और आपकी फाइनेंसेस पार्लियामेंट में पास। और साइड स्टोरी ये थी कि योगी आदित्यनाथ गोरखपुर की सीट छोड़े थे और वो अब हार गए।
अब मुझे लगने लगी यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी, क्योंकि ये शूट के लिए इन्होंने एसी भी बंद कर दिया, मेरे माथे पे पसीना आ रहा है। तो ऐसी कुछ मौजों के साथ आपसे बहुत जल्दी दोबारा मिलता हूँ इस शो में जिसका नाम है Bharat Ek Mauj और मेरा नाम है संजय राजौरा। नीचे जब आप गालियाँ लिखा करें ना मेरे कमेंट में, तो मेरे नाम के आगे लिख लिया करें। कोई कोई और लोग पर्सनली ले जाते हैं कि आप गाली मुझे दे रहे हो, वो अपने आप पे लेके आपको जवाब देने लग जाते हैं उसी गाली में। गाली प्लीज़ मुझे दें। We'll meet you again in this show called Bharat Ek Mauj. This is such a bullshit, I should, नहीं ये नहीं होना चाहिए सर। सर कोई हाथ हिला रहा है पीछे, तो तो काट देंगे ये। हाँ वो तो प्रीति कर देगी ना, कट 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 एकदम। ठीक है सर, ये बकवास था।